साथियों नमस्कार, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों कुछ नए टॉपिक में बात करूंगा कि फ्रेशर आदमी को कंपनियां जॉब क्यों नहीं देना चाहती, इससे रिलेटेड बात करेंगे। आप लोगों के साथ भी ये बातें बहुत सारे लोगों के साथ शेयर होती होंगी। ये ज़रूरी नहीं कि अदर कंट्री में, इंडिया में भी होता है कि जो आदमी फ्रेशर होता है उसको कंपनियां जॉब कम देना चाहती है, इंटरेस्टेड कम होती है। इसका रीज़न क्यों होता है, क्या होता है? हालांकि यार सीधी सी बात है कि कभी ना कभी इंसान तो फ्रेशर तो होता है। जो लोग जॉब कर रहे हैं आज वो अच्छा पैसा कमा रहे हैं, क्या वो कभी फ्रेशर नहीं थे? वो भी कभी फ्रेशर थे, लेकिन उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, स्ट्रगल ज़्यादा करना पड़ता है अच्छी जॉब लेने के लिए, अच्छी सैलरी लेने के लिए। तो उनको कंपनियां बहुत कम सैलरी वगैरह देती हैं। तो चलिए अपन कुछ कुछ पांच टॉपिक मैंने नोट किए हैं मेरी तरफ से, जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। विदेश से रिलेटेड भी ये बातें लागू होती हैं। अगर आप कभी इंटरव्यू देने के लिए इंटरेस्टेड होते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि यार कंपनियाँ विदेश अनुभवी मांगती हैं, रिटर्न को ज़्यादा इंटरेस्टेड होता है। जैसे ड्राइवरी की जॉब में, मेसन के जॉब में, कोई भी एक्स वाई जेड जॉब होता है तो उसमें अनुभवी को प्राथमिकता, ऐसा आपने सुना होगा, देखा होगा। या रिटर्नर, ओनली रिटर्नर, यानी जो लोग पहले विदेश जा चुके हैं उनको ये जॉब अवेलेबल होता है। ऐसा बहुत बार देखा होगा आपने। तो चलिए अपन शुरुआत करते हैं। साथियों कंपनी फ्रेशर को जॉब क्यों नहीं देना चाहती? जी हाँ साथियों, इसमें कुछ पांच पॉइंट मैंने नोट किए हैं कि कंपनियां फ्रेशर को इंटरेस्टेड कम क्यों होती है जॉब देने के लिए। हालांकि देती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन प्राथमिकता उनको मिलती है जो पहले से अनुभवी हैं, जो रिटर्न है या उस जॉब को पहले कर चुके हैं, उनके पास कोई सर्टिफाइड सर्टिफिकेट है या फिर उनके पास कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिससे लगे कि ये बंदा पहले से जॉब में है। ठीक है, अनुभव की कमी होती है साथियों। कंपनियां फर्स्ट में आप लोगों को या कोई भी एक्स वाई जेड मान लीजिए, उनको जॉब इसलिए नहीं देना चाहती कि मान लीजिए कंपनी किसी प्रोजेक्ट के लिए सौ बंदों को हायर करती है, तो वो अगर सौ के सौ टोटल के टोटल बंदे अनुभवी नहीं हैं या फ्रेशर हैं, तो कंपनी को उन पे डाउट ये होता है कि बंदों को काम का अनुभव नहीं है, वो यानी नहीं कर पाएंगे। हालांकि उनको नॉलेज हो सकता है, लेकिन वो फ्रेशर हैं, प्रैक्टिकली काम नहीं किया, थ्योरिकल हैं, तो इस वजह से वो डरती है कंपनी की यार अनुभवी को जॉब वो कम देने में इंटरेस्टेड होती है, तनख्वाह भी उनको कम मिलती है। इसका रीज़न ये है कि उनको अनुभव की कमी होती है, कंपनी को डर होता है कि ये बंदे काम कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। ठीक है, दूसरी बात कर लेते हैं विश्वास न होना। दूसरा पॉइंट ये है साथियों विश्वास। अब विश्वास की बात करें कि विश्वास का इससे क्या ताल्लुक है, तो बहुत बड़ा ताल्लुक है। मान लीजिए कि कहीं इंटरव्यू चल रहा है और वहाँ पे पचास बंदे ऐसे हैं कि वो फ्रेश हैं, कभी पहले उन्होंने जॉब नहीं किया है, उन वो पहली बार ट्राई करने जा रहे हैं। कंपनी का कोई प्रोजेक्ट है और पचास के पचास कंपनी ने ले लिया और वहाँ पे काम नहीं हुआ या अटक गया, समझ रहे हो, तो कंपनी को उन पे विश्वास नहीं होता कि ये बंदे काम कर पाएंगे क्या। ठीक है, विश्वास का मतलब एक तो जैसे आप विदेश जा रहे हो, पासपोर्ट में आपके पास पांच कंट्री आप जा चुके हो, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, वीज़ा लगा हुआ है, तो वो देखते हैं कि हाँ बंदे ने यहाँ यहाँ काम किया, इस इस कंट्री में काम किया, इतनी इतने साल किया, तो उनको आश्वस्त हो जाते हैं कि बंदा काम कर लेगा। ठीक है, इसलिए उनको फ्रेशर पे विश्वास नहीं होता, इसलिए वो इंटरेस्टेड कम होती हैं।
तीसरी बात करें, क्या आप यह काम कर पाओगे? मान लीजिए कि एक्स वाई जेड, मैं जॉब का नाम ही नहीं लूँगा, कोई भी जॉब इसमें हो सकता है। क्या फ्रेशर को कंपनी ये सोचती है कि ये बंदे काम कर पाएंगे, कल को नहीं कर पाए, वापस आ जाए, वापस बंदे आ गए, या फिर जो टाइम पे काम नहीं हो पाया, तो बहुत सारे रीज़न होते हैं। इसलिए कंपनी सोचती है कि फ्रेशर बंदा काम कर पाएगा, तो वो थोड़ा सा हिचकिचाने में डर लगती है, इसलिए वो फ्रेशर को जॉब नहीं देना चाहती। ठीक है साथियों, कंपनी को नुकसान। अब कंपनी को नुकसान कैसे होता है? कंपनी को नुकसान की बात करें साथियों, तो कंपनी का नुकसान का मतलब ये होता है कि वही बात है कि कंपनी का एग्रीमेंट होता है, किसी टाई अप होता है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के साथ में, प्राइवेट प्रोजेक्ट के साथ में कि भाई छः महीने में, साल भर में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, और कंपनी ने वहाँ पे फ्रेशर बंदे लगा दिए और वो उन्होंने अगर काम नहीं किया या गलत कर दिया या कुछ मिस्टेक ऐसा हो गया कि वो बजट गड़बड़ा जाता है या टाइम पे काम नहीं हो पाता है, यानी कंपनी को शंका होती है, कंपनी को नुकसान होता है, उनकी वजह से कंपनी को डर लगता है, इसलिए वो फ्रेशर को जॉब नहीं देना चाहती। ठीक है, कॉन्फिडेंस ना होना। अब नए बंदों की एक सबसे बड़ी कमी होती है कि बंदा, मान लीजिए आप ड्राइवर हो, ठीक है, आपने 20 दिन की ट्रेनिंग ले ली कि मैं गाड़ी चला लूँगा, मुझे कार चलानी आती है, और भैया ये चाबी लेर बाजार के बीच से निकाल दे, तो कॉन्फिडेंस यहाँ गड़बड़ा जाता है कहीं। अब कंपनी आपको कैसे आपको 20 लाख की कार दे देगी, ये गाड़ी ले आप ड्राइवर, आपके पास लाइसेंस है, आप चलाओ, वो नहीं दे सकती आपको। आपने देखा होगा यहाँ से जाने के बाद कंपनी पहले वहाँ तीन महीने आपको ट्रेंड करती है, फिर आपको लाइसेंस देती है। जाते ही गाड़ी की स्टेयरिंग जो आपको नहीं मिलती कभी भी। ये होता है कॉन्फिडेंस ना होना। कंपनी को कॉन्फिडेंस नहीं होता कि बंदा कल को कहीं पे ठोक दे या कुछ और हो जाए या हादसा हो जाए, तो ये कॉन्फिडेंस कंपनी को नहीं होता। आपको तो हो सकता है कि आप कर लोगे, लेकिन कंपनी को भरोसा नहीं है कि आप ये काम सही तरीके से कर पाओगे, इसलिए वो जॉब देने में हिचकिचाती है। ये जो पांच पॉइंट है मैंने लिखे हैं भैया, कमेंट न करें इस पर, क्योंकि अभी बहुत, बहुत सारे लोग महारथी होते हैं ना, सर हमने तो फर्स्ट बार जॉब, भाई मिलता है, लोग काम करते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मैंने ये बताया कि कंपनी इंटरेस्टेड कम होती है, जॉब तो देते हैं, क्या फ्रेशर नहीं होते क्या? जो अब लाखों वर्कर, करोड़ों वर्कर काम कर रहे हैं, वो कभी ना कभी तो फ्रेशर थे ना, इस बात को वो मैं, मैं भी मानता हूँ। लेकिन ये बातें कंपनी के होती हैं और आपको भी पता है, जो इन चीज़ों से गुजर चुका है उनको पता है। सैलरी कम देना, काम कम देना, ये चीज़ें स्वाभाविक हैं। तो मैंने मेरी तरफ से पाँच पॉइंट लिखे हैं, तो इसीलिए कंपनी की रीजन बताया मैंने, इसमें आपका इसमें कोई रोल नहीं होगा। तो साथियों मैंने मेरी तरफ से नेक्स्ट वीडियो में और भी अपन कंपनी से रिलेटेड बात करेंगे, इंटरव्यू से रिलेटेड कि अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाओ तो आपको किस तरह से क्या तैयारी करनी चाहिए। तो साथियों मैंने आपको बता दिया है, इसमें आपको लगता है कि कुछ आप में कमी है तो आप इसमें सुधार कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हर रोज़ ऐसे टॉपिक पे आपको सही जानकारी, सही मोटिवेशन मिलता रहे। जय हिंद, वंदे।